Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi standard fourth. बच्चों, पिछले वीडियो में मैं आपको आपके पाठ्य पुस्तक मकरंद से पाठ चौदह पढ़ाई थी, जिसका शीर्षक था राष्ट्रीय पक्षी मोर। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको इसी पाठ यानी कि पाठ चौदह का प्रश्न उत्तर समझाने जा रही हूँ। आप उसे ध्यानपूर्वक समझेंगे, देखेंगे और उसे अपने अभ्यास पुस्तिका में बनाएँगे। तो आओ हम लोग प्रश्न उत्तर को समझते हैं। बच्चों, पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्य सही हैं या गलत बताइए। तो यहाँ लिखा हुआ है बच्चों कि मोर मोर राष्ट्रीय पक्षी है, तो यह कथन जो है यह सही है, तो यहाँ पर लिखेंगे सही। ख में दिया हुआ है बच्चों, मोरनी एक बार में एक ही अंडा देती है, तो यह कथन गलत है बच्चों, क्योंकि मोरनी एक बार में चार से पांच अंडा देती है, तो यहाँ पे हम गलत लिखेंगे। फिर ग में है बच्चों, मोर बादलों को देखकर खुश हो जाता है, यह कथन बिल्कुल सही है, तो यहाँ पे सही लिखेंगे। घ में लिखा हुआ है बच्चों, मोर सुंदर पक्षी नहीं है, तो यह गलत है, मोर सुंदर पक्षी होता है, इसलिए इसे हम राष्ट्रीय पक्षी कहते हैं, तो ये कथन जो है गलत है, तो यहाँ पे हम गलत लिखेंगे। फिर यहाँ पे है अंगा में दिया हुआ है कि मोरनी के पंख बड़े और लंबे होते हैं, यह कथन गलत है, मोर के पंख लंबे और बड़े होते हैं, तो यहाँ पे हम गलत लिखेंगे। अब हमारा अगला प्रश्न है बच्चों कि विकल्प वैकल्पिक प्रश्न है। इन वैकल्पिक प्रश्नों में तीन उत्तर दिए जाते हैं, वैकल्पिक प्रश्नों के तीन उत्तर दिए जाते हैं, जिसमें से जो सही होता है उस उत्तर पर हम टिक का निशान लगाते हैं बच्चों। तो पहला प्रश्न है, मोर की कितनी प्रजातियां हैं? यहाँ पर विकल्प में दिया हुआ है तीन, पाँच और दो। तो मोर की तीन प्रजातियां हैं, तो तीन पे यहाँ टिक कर दिए। ख में है, मोरनी अंडे कहाँ देती हैं? झाड़ी में, पेड़ पर या जल पर। तो बच्चों, मोरनी हमेशा जमीन को खोदकर, झाड़ी में जमीन को खोदकर नीचे घास फूस डालकर उसमें घोंसला बनाती है और उसी में वो अंडा देती है, तो यहाँ पे हम झाड़ी में टिक करेंगे। ग में प्रश्न है बच्चों कि मोर की पूंछ में लगभग कितने पंख होते हैं? तीन विकल्प दिया हुआ है, सौ से अधिक, एक सौ पचास से अधिक और एक सौ पचास से कम। तो बच्चों, मोर मोर के पूंछ में लगभग एक सौ पचास से अधिक पंख होते हैं, तो यहाँ पर हम टिक लगाएंगे एक सौ पचास से अधिक विकल्प पर। अब है नेक्स्ट प्रश्न है बच्चों, मिलान करना है। एक साइड में दिया हुआ है राष्ट्रीय वृक्ष, राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय पुष्प। और एक दूसरे साइड में दिया हुआ है कमल, बाघ, मोर, जनगण मन, तिरंगा झंडा, बरगद। अब हमको इन्हीं को सामने सामने मिलाना है कि इनमें से कौन सा हमारा राष्ट्रीय वृक्ष है, कौन सा राष्ट्रीय पक्षी है। तो हम मिलान करेंगे जैसे कि यहाँ राष्ट्रीय वृक्ष है तो राष्ट्रीय वृक्ष के सामने में यहाँ पर बरगद है तो बरगद का पेड़ है तो राष्ट्रीय वृक्ष से बरगद को ऐसे मिला देंगे। फिर है राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पक्षी हमारा क्या है? मोर है, तो हम मोर पे ऐसे करके मिला देंगे। राष्ट्रीय पशु हमारा क्या है? बाघ है, तो यहाँ बाघ दिया हुआ है, बाघ पे हम चिन्ह लगा दे, यहाँ मिला देंगे। राष्ट्रीय पशु को बाघ से ऐसे मिला देंगे। राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय ध्वज हमारा तिरंगा झंडा है, तो तिरंगा झंडा को मिला देंगे। राष्ट्रीय गान हमारा जनगण मन है, तो हम जनगण मन पे ऐसे मिला देंगे। फिर राष्ट्रीय पुष्प हमारा कमल है, तो कमल हम ऐसे लिख दिए। या फिर तुम ऐसे भी कॉपी में बना सकते हो, कॉपी में तो ये पूरा लिखेंगे, लेकिन जब अगर ये यही सवाल अगर आपको परीक्षा में पूछा जाता है तो आप कैसे बनाओगे? क ख ग घ अंग एक साइड में कॉलम एक में लिखेंगे, कॉलम दो में उसका उत्तर लिखेंगे। उत्तर के सामने अगर राष्ट्रीय वृक्ष यहाँ पर पाँच नंबर पर है बरगद, तो हम क के सामने पाँच नंबर ये छः नंबर लिख देंगे, तो हम यहाँ पर छः नंबर लिख देंगे, सामने सामने उसका उत्तर लिख देंगे। तो इस तरह से भी हम बनाते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है बच्चों, बूझो पहेली। पहेली बुझा रहा है कि आपको बताना है, यहाँ पर कथन दिया हुआ है, उस कथन को आपको पढ़ के समझना है और उसके बारे में बताना है कि ये क्या है। आमों की डाली पर गाती, कुहू कुहू का गीत सुनाती। तो आमों की डाली पर कौन गाती है और कुहू कुहू का गीत कौन सुनाती है, वो तो आपको मालूम होगा। तो हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे? कोयल। प्रायः कोयल, कोयल ही एक ऐसी पक्षी है जो आमों की डाली पर बैठकर हमें कुहू कुहू का गीत सुनाती है, उसका गीत हमें कर्णप्रिय लगता है। दूसरा है बच्चों, लंबी पूंछ नहीं है मूछ, करता हरदम उछल कूद। तो लंबी पूंछ वाला तो बंदर ही होता है, उसमें मूछ नहीं होता है, लेकिन यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ कूदते रहता है, आप देखते होंगे। तीसरा है बच्चों कि जब कब जब है ये पानी में जाता, भर भर सूर खूब नहाता। तो पानी में जाकर जब हाथी पानी में जाता है तो अपने सूर में पानी भर भर के अपने शरीर पर खूब उड़ेलता है। तो ये हाथी यहाँ पर होगा, इसके लिए क्या आएगा? हाथी होगा। अब पंखों पर अपने इसको नाच, झूम झूम दिखलाता नाच। पंखों पर किसको नाच रहता है? सबसे, सब पक्षियों में सबसे सुंदर पंख मोर का होता है, तो हम यहाँ पर लिख दिए मोर। अब है रोज सुबह हमको जगाता, रोज सुबह सबको जगाता, कुकरू कू का बाग लगाता। तो ये रोज सुबह जगाने का काम कौन करता है? सुबह सुबह मुर्गा जो है बांग लगाने का काम करता है, कुकरू कू का बांग लगाता है, तो यहाँ पे हम मुर्गा लिख दिए। तो इस तरह से हमने पहेली को बूझ लिया, पहेली को समझ के बना लिया। अब हमारा अगला प्रश्न है बच्चों कि नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो ये हम प्रश्न का उत्तर हम अगले वीडियो में बनाएंगे बच्चों। तब तक के लिए धन्यवाद।